तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं कॉन्ट्रैक्ट में उपनिधान, इसको bailment भी कहते हैं। परिभाषा सेक्शन 148 के अनुसार जब एक व्यक्ति जो जो यानी कि माल दे रहा है दूसरे व्यक्ति को संविदा इस आशय से करता है कि जब वह कार्य पूर्ण हो जाए तो उस माल को वह व्यक्ति लौटा दे या जिसने परिधान किया है उसकी इच्छा पर किसी अन्य व्यक्ति को लौटा दे। जैसे ही यह कार्य संविदा के अनुसार पूर्ण हो जाता है तो इसे उपनिधान कहा जाता है। ये चित्र के माध्यम से देखिएगा, पहला व्यक्ति हाथ में कुछ लिया है, उसमें एक संविदा का कागज़ है। वो कहता है चलो हम संविदा करते हैं कि जैसे ही तुम्हारा काम पूर्ण हो जाएगा मेरे दोस्त निहाल को सामान लौटा देना। तो यहाँ पे जो माल दे रहा है उसकी यह इच्छा है कि जैसे ही तुम्हारा काम पूर्ण हो जाएगा तो उसके दोस्त जो कि निहाल है उसको वो परित्यक्त कर देगा और फिर निहाल से वो ले लेगा या जैसा भी हो। तो जिस व्यक्ति ने माल लिया है रेड टी शर्ट वाला, वो कह रहा है जून के अंतिम सप्ताह में निहाल को लौटा दूंगा। तो इस तरह उन्होंने एक संविदा कागज़ में जो पूर्ण कर ली उसमें देने का उद्देश्य और लौटाने का समय निर्धारित करके उन्होंने एग्रीमेंट कर लिया। यह भी एक प्रकार की संविदा का निर्माण हो गया। दोस्तों यहाँ दो डायग्राम दिख रहे हैं। तो जो ब्लू शर्ट वाला डायग्राम है उसमें लिखा है माल परिधान करने वाला व्यक्ति उपनिधाता, जिसको इंग्लिश में बायलर कहते हैं। और देखिए रेड टी शर्ट में वह व्यक्ति जिसे माल का परिधान किया गया है वह उपनिहिति बैली कहा जाता है। इस प्रकार उपनिधान के निम्नलिखित तीन आवश्यक तत्व हैं। पहला, वस्तुओं का परिधान। दूसरा, परिधान संविदा के अनुसार किया गया हो। और तीसरा है परिधान किसी प्रायोजन हेतु किया जाना चाहिए। चलिए जल्दी से इसकी हम व्याख्या कर लेते हैं। तो जो पहली शर्त थी वह थी वस्तुओं का परिधान। एक वैध उपनिधान के लिए यह आवश्यक है कि एक व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति को वस्तु का परिधान किया हो। ऐसा परिधान अस्थायी होता है क्योंकि स्थायी रूप से वस्तु का परिधान उपनिधान नहीं कहलाता है। यदि किसी को हम स्थायी रूप से परिधान कर देंगे तो वह वस्तु विनिमय हो जाएगा या उसका मूल्य हो जाएगा, क्योंकि हमें अपना माल वापस चाहिए है। जब उस कंडीशन पूरी हो जाती है तो यही कहलाता है उपनिधान। इस संबंध में उल्ट जैन बनाम Nicholas nine eighteen ninety four one B ninety two का यह मामला बहुत महत्वपूर्ण है।
इस मामले में वादी एक होटल में खाना खाने गया। एक बेरे ने वादी का कोट लिया और वादी जिस कुर्सी पर बैठा था उसके पीछे ही टांग दिया। जब वादी का खाना खा के हो गया तो वह हाथ धोने चला गया, किंतु जैसे ही वह लौटा उसका कोट गायब हो गया था। उसने होटल प्रबंधन के खिलाफ मुकदमा किया। निर्णित हुआ कि होटल का मालिक दायी है, क्योंकि बेरे द्वारा कोट लेने का कारण उपनिधान स्थापित हो गया था। इसके पश्चात एक अन्य मामला के पिल्लई बनाम विशाल लक्ष्मी ए I R उन्नीस सौ अड़तीस मद्रास थर्टी टू का मामला है। वादिनी जो एक महिला थी, उसने सुनार के सुनार को कुछ पुराने जेवर गलाकर नए जेवर बनाने के लिए दिया। वह रोज सोनार के पास जाती और अपने गहनों को देखती। जैसा ही शाम को शाम का समय होता, वह अधूरे काम के बाद अपने गहने को उस बॉक्स में डालकर ताला लगाकर चाबी अपने साथ लेकर चली जाती थी। किंतु एक दिन सवेरे उसने देखा कि उस बक्से से कुछ गहने गायब हैं। मामला न्यायालय पहुँचा। निर्णित हुआ कि सुनार दाई नहीं है, क्योंकि वस्तु का नियंत्रण वादी के हाथ से हाथ में था, इसलिए यहाँ पर bailment उपनिधान स्थापित नहीं हो पाया। दूसरी आवश्यक शर्त है परिधान संविदा के अनुसार होना चाहिए। उपनिधान के लिए यह भी आवश्यक है कि वस्तु का परिधान किसी संविदा के अंतर्गत किया गया हो, किंतु कभी-कभी बिना संविदा के उपनिधान स्थापित हो जाता है। जैसे खोई हुई संपत्ति को जो पड़ा पाता है उसका कर्तव्य होता है कि वह उसके मालिक को जब तक न लौटा दे वह उपनिहिति कहलाता है। दोस्तों, जब कोई किसी की मूल्यवान वस्तु आपको प्राप्त होती है तो आप उसको एज अ उपनिहिति अपने पास सुरक्षित रखते हैं। जैसे ही उसके मालिक के फाइंड अप हो जाता है या वो आपको मिल जाता है तो आपको वो वस्तुएँ लौटानी होती हैं। बड़ी संपत्ति पाने पर मानो मालिक से बिना संविदा किए उपनिहिति के कर्तव्य प्रारंभ हो जाते हैं। इस संबंध में एक बम्बई उच्च न्यायालय का बहुत महत्वपूर्ण मामला था, Lalas Gaon merchant cooperative bank limited बनाम प्रभुदास हाथी भाई। तो ये मामला है ए I R उन्नीस सौ छियासठ बॉम्बे वन थर्टी फोर।
इस मामले में तंबाकू के कुछ पैकेट जो एक भागीदारी फर्म के थे, वादी बैंक के पास गिरवी रखे थे। कुछ भागीदारों ने आयकर का भुगतान नहीं किया था, इसीलिए आयकर अधिकारी ने उनकी तंबाकू को जब्त कर लिया और उन पैकेटों को एक गोडाउन में बंद कर दिया और चाबी पुलिस ने अपने पास सुरक्षित रख ली। किंतु अत्यधिक बारिश हो जाने के कारण उस गोडाउन में पानी चला गया और वहाँ रखी तंबाकू की पैकेट पूरी तरह खराब हो गए। जब ये मामला बम्बई हाईकोर्ट पहुँचा तो न्यायालय ने कहा कि सरकार उत्तरदायी है, क्योंकि सरकार ने उन तंबाकू के पैकेटों को एक उपनिहिति की हैसियत से अपनी कस्टडी में रखा था, अतः उनकी ज़िम्मेदारी यहाँ बनती है। बम्बई उच्च न्यायालय के इस निर्णय को सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी मोहर लगा दी, जो गुजरात राज्य बनाम Momin Mohammed A I R nineteen sixty seven supreme court page number one eight eight five के मामले में दिया है। प्रस्तुत मामले में वादी की कुछ मोटरसाइकिलें और कुछ आवश्यक वस्तुएँ राज्य सरकार ने कस्टम एक्ट के अनुसार जब्त कर ली और अपनी कस्टडी में रख ली। किंतु जब राज्य सरकार ने उन माल को अपनी कस्टडी में रखा तो किसी तरह वह खराब हो गया। जब मामला सुप्रीम कोर्ट पहुँचा तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सरकार उस कस्टडी में लिए हुए माल को अपने पास एज ए उपनिहिति रखना था, क्योंकि उन्होंने इसमें लापरवाही बरती, अतः वह इसके लिए जिम्मेदार है। और अंतिम आवश्यक शर्त है, परिदान किसी प्रायोजन हेतु किया जाना चाहिए। परिदान किसी प्रायोजन के लिए किया गया हो और माल इस शर्त पर दिया गया हो कि जब प्रायोजन पूर्ण हो जाए तो माल देने वाले को या उसके बताए गए किसी व्यक्ति को लौटा देना चाहिए। इस संबंध में मेसर्स रजत चंद बनाम पश्चिम बंगाल राज्य का मामला ए I R उन्नीस सौ नब्बे सुप्रीम कोर्ट पंद्रह चौहत्तर का उल्लेखनीय है। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने विचार दिए थे कि यदि माल बताए गए रीति से नहीं किया जाता है तो यह शर्तों का उल्लंघन होगा, जिसके लिए उपनीति को जिम्मेदार माना जाएगा।